नमस्कार दोस्तों, एलएलबी का शुरू से ही बहुत ज़्यादा क्रेज़ रहा है। इनफैक्ट स्पेशली एलएलबी में फाइव ईयर एलएलबी का एक अलग क्रेज़ है जब क्लैट का एग्ज़ाम आता है, और ग्रेजुएशन के बाद थ्री ईयर एलएलबी का एक अलग है, और थ्री ईयर एलएलबी में फैकल्टी ऑफ लॉ का बहुत कंपटीशन है, बहुत एक्साइटमेंट है, और शुरू से ही बच्चे यहाँ आने की कोशिश करते हैं। मतलब फ़र्स्ट प्रेफरेंस ही ये होती है। और दिल्ली में है वो तो और भी एक प्लस पॉइंट है, क्योंकि आपको इंटर्नशिप्स में, कोर्ट्स में आपको हर तरह की कोर्ट मिलती है, supreme court, high court, district court, lower court, तो हर तरह का आपको प्लेटफॉर्म यहाँ पे मिल सक मिल जाता है, जिसकी वजह से यहाँ पे शुरू से ही एक कंपटीशन बहुत ज़्यादा रहा है। अब फोर्थ कट लिस्ट को लेके मुझसे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, या फिर क्या कर सकते हैं, क्या ऑप्शंस बची हैं अपने पास जिनकी अभी तक एडमिशन नहीं हुई। देखो दोस्तों, अगर आपकी अभी तक जितने भी राउंड्स हुए हैं, जैसे तीन राउंड्स हुए हैं और मिड एंट्री में या ये सब चीज़ों में अगर आपकी एडमिशन हो चुकी है तो वेल एंड गुड, कॉन्ग्रेचुलेशंस, बहुत अच्छी बात है। लेकिन अब आज स्पेशली उन बच्चों की बात कर लेते हैं जिनकी एडमिशन नहीं हुई। आ, हो सकता है किसी प्रॉब्लम के कारण, हो सकता है कि फॉर्म अच्छे से फिल ना किया हो, मिड एंट्री में भी नहीं फॉर्म भरा, सीएसए पोर्टल पर ही नहीं भरा, या फिर हो सकता है कि नंबर या रैंक कम आए हों जिसकी वजह से आपका आप स्कोर नहीं सीट कर पाए। तो आज उन सब के बारे में बात होने वाली है। दोस्तों, फोर्थ कट ऑफ की जितनी मैं बात करूँ, एक बारी मैं आपको शेड्यूल दिखा देता हूँ। देखो ये ना, ये एक आपका डीयू का शेड्यूल प्रेस रिलीज़ थी, जिसमें इन्होंने फर्स्ट कहा था कि फर्स्ट कट ऑफ यहाँ से यहाँ आएगी। सेकंड राउंड उन्होंने कहा कि यहाँ इतनी डेट से इतनी डेट होगा। थर्ड राउंड उन्होंने बाद में चेंज कर दिया था, हम सब जानते हैं डेट्स चेंज हो गई थी, जो कि एलेवेंथ ऑफ सितंबर हो गई थी, और बाद में मिड एंट्री की भी डेट्स चेंज कर दी गई थी, क्योंकि बिल्कुल सही था, क्योंकि उस टाइम पे सेकंड कट का जो सेकंड राउंड था वही चल रहा था, तो थर्ड कैसे कर सकते थे, इसलिए डेट्स चेंज हो गई थी। तो क्या अब फोर्थ आएगी? ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है कि क्या फोर्थ आएगी। देखो, अगर तो ये नॉर्मल कोई ग्रेजुएशन वाला कॉलेज होता या कोई और कॉलेज होता है तो मैं कह सकता था कि हाँ यार शायद सीट्स वेकेंट रह गई हूँ और फोर्थ आने के चांसेस हैं, या फिर ये सी यू ई टी के थ्रू ना हो रहा होता तो पहले अक्सर देखा गया है कि कभी-कभी यूनिवर्सिटी फोर्थ भी रिलीज़ कर देती थी, कभी-कभी कह रहा हूँ, जब सीट्स वेकेंट बच जाती थी, नहीं तो आ, नहीं होता था। कभी-कभी फोर्थ से आगे भी बढ़ जाता था अगर सीट्स रह जाएं तो, तो वो तो यूनिवर्सिटी के ऊपर था। लेकिन अभी ऐसा नहीं है दोस्तों। अगर आप ये उम्मीद लगा के बैठे हैं कि किसी दिन फोर्थ किट लिस्ट आएगी या फिफ्थ आएगी या ऐसा कुछ होने वाला है, कोई और लिस्ट आने वाली है, ऐसा नहीं होने वाला दोस्तों। I am very sorry, unfortunately ऐसा नहीं है। लेकिन आप निराश मत होना। और क्या ऑप्शंस हैं आपके पास, ये मैं आगे बात करता हूँ। देखो, सबसे पहली चीज़ है कि अगर आपको अभी तक एडमिशन नहीं मिली तो आपको फोर्थ कट लिस्ट नहीं, उसके बारे में उसे अब छोड़ देना चाहिए। देखो, आपके पास दो ऑप्शंस हैं अगर आपको डीयू में ही लेना है। पहली चीज़ तो ये है दोस्तों, स्पॉट राउंड।
जैसे स्पॉट राउंड का क्या होता है ना दोस्तों कि यूनिवर्सिटी अपनी एक प्रेस रिलीज़ करती है कि हमारे पास इतनी सीट्स वेकेंट रहेगी। एलएलबी में उतनी ज़्यादा भी नहीं रहती, लेकिन उम्मीद करता हूँ कि कुछ अगर बच्चे ने विड्रॉ कर ली या कोई प्रॉब्लम आ गई या कुछ ऐसा आ गया तो कुछ सीट्स बच जाती हैं, तो वो अब यूनिवर्सिटी फिल करेगी स्पॉट राउंड के थ्रू। अब स्पॉट राउंड क्या होता है ना, देखो स्पॉट राउंड जब जब भी C S A S portal के राउंड्स कंप्लीट हो जाएंगे, जैसे हमारे अब तीन हो चुके हैं, तो जितनी भी सीट्स वेकेंट रहेंगी वो अनाउंस करेगी यूनिवर्सिटी और उनको फिल करेगी स्पॉट राउंड के थ्रू। अब स्पॉट राउंड में कौन बच्चा एडमिशन ले सकता है? वो बच्चे जिनको कोई भी नहीं मिला। लेकिन इसमें डिफरेंस क्या होता है? डिफरेंस ये होता है कि अगर नॉर्मल राउंड में एडमिशन मिलती तो आपको अपग्रेड का ऑप्शन मिलता, आपको और भी फ्रीज़ करने का ऑप्शन मिलता, बाकी सब ऑप्शन मिलते। लेकिन स्पॉट राउंड में ऐसा कुछ भी ऑप्शन नहीं मिलता दोस्तों, आपको सिर्फ और सिर्फ एक्सेप्ट करने का मौका मिलेगा। जो भी सीट अलॉट होगी, जो भी मतलब एग्जांपल के तौर पे मैं ले लेता हूँ कि आपको एल सी वन या सी एल सी अलॉट या कुछ भी अलॉट हो गया, आपकी कोई भी प्रेफरेंस अलॉट होगी या कोई भी कोर्स अलॉट हो गया, आपको उसी मोमेंट पे उसे एक्सेप्ट करना होगा, आपके पास कोई और ऑप्शन नहीं है। अगर आप एक्सेप्ट नहीं करते तो वो सीट चले जाएगी, आपको वो सीट नहीं मिलेगी। तो दूसरी बात दोस्तों ये है कि अब स्पॉट राउंड होगा कब, क्योंकि ठीक है मान लिया अभी स्पॉट राउंड से एडमिशन शायद मिलने के चांसेस हैं, तो भाई होगा कब ये स्पॉट राउंड? Uh, मैं आपको एक बार ही दिखा देता हूँ दोस्तों। अभी जैसे यूजी की एडमिशन आपसे बहुत पीजी से बहुत पहले ही कंप्लीट हो चुकी थी, उसका सारा प्रोसेस हो चुका था। तो ये ना डीयू की आपके सामने जो खुली है, ये डीयू की ऑफिशियल वेबसाइट है। uh, अगर मैं आपको दिखाऊं तो यूजी के आजकल स्पॉट राउंड के राउंड्स चल रहे हैं। जैसे यहाँ पे मैं एक आपको ओपन करके दिखा देता हूँ, ये spot UG admission round two है। ऐसे ही पीजी का भी स्पॉट राउंड अनाउंस होगा। जैसे एग्जांपल के तौर पे मैं यहाँ दिखा देता हूँ आपको UG admission 2023 special spot admission round. तो जैसे ही हम ओपन करेंगे उसमें आपको डेट्स और वो सब चीज़ें स्पॉट राउंड में बताया गया है कि इस टाइम पे आपको स्पॉट राउंड आएगा, आपकी सीट्स आपके पोर्टल में आएंगी। ऐसे ही सेम टू सेम दोस्तों पीजी का भी स्पॉट राउंड आएगा, जो कि अभी आया नहीं है, मतलब एलएलबी का नहीं आया। स्पेसिफिकली एलएलबी की बात करूं तो अभी अनाउंस नहीं हुआ, लेकिन यहीं पर ऐसे ही सेम टू सेम नोटिस में अनाउंस होगा। जैसे यहाँ पे इन्होंने BTech spot round admission round one का नोटिस जारी किया और यहाँ पे उन्होंने ये लिखा कि जो लास्ट राउंड है, लास्ट डेट है for admission for BTech spot round extended till this and this. So ऐसा ही सेम टू सेम आपको भी आने वाला है, एलएलबी वालों को भी आने वाला है। तो ये एक मौका है दोस्तों आपके पास, मतलब फोर्थ राउंड या फिफ्थ एडमिशन लिस्ट तो नहीं आने वाली, लेकिन ये एक मौका है आपके पास स्पॉट राउंड के थ्रू एडमिशन लेने का। और उम्मीद करता हूँ कि आपको स्पॉट राउंड में एडमिशन मिल जाए। लेकिन मैं फिर से कह रहा हूँ इसमें प्लीज़ थोड़ा सा, क्योंकि क्या होता है ना कि अभी जैसे थर्ड राउंड के बाद भी एडमिशन नहीं मिले तो खुद मैं भी आपकी जगह होता तो मैं दिल हार देता और मैं बिल्कुल भी पोर्टल ना चेक करता, मैं सिर्फ अपना बता रहा हूँ। लेकिन आप बिल्कुल भी अभी हिम्मत ना हारना। अगर आपके मार्क्स ऐसे ऑन द लाइन है कि हाँ इसके आसपास हैं, आपके ऊपर वाले जस्ट जस्ट एक दो नंबर ऊपर वाले उनकी एडमिशन होगी और आप रह गए, तो उम्मीद है कि शायद आपकी स्पॉट राउंड में एडमिशन हो जाए अगर सीट्स वेकेंट बचती हैं तो। अब ये तो यूनिवर्सिटी ही बताएगी कि सीट्स बची हैं कि नहीं बची, लेकिन द मोमेंट आपको स्पॉट राउंड होगा मैं आपको खुद बताऊंगा। आप उसके लिए सब्सक्राइब कर लेना टू Garry Amritsaria, ताकि उसी मोमेंट पे आपको स्पॉट राउंड की सारी इन्फॉर्मेशन मैं दे सकूं और हो सकता है आपको एडमिशन मिल सके। और जैसे ही अनाउंस होगा आप अपना पोर्टल पे उस टाइम ओपन करना और सीट आएगी आप उसे एक्सेप्ट करना, अगर आपने करनी है। नहीं लेनी तो अलग बात है, लेकिन अगर लेनी है तो वहाँ पे आप उसे एक्सेप्ट करना। और दूसरी बात दोस्तों, एक तो ये तरीका बता दिया यहाँ से यहाँ पे एडमिशन लेने का। दूसरा दोस्तों, अगर आपके मार्क्स ज़्यादा ही कम है तो फिर तो दोस्तों मैं आपको यही एडवाइस करूँगा कि फिर थोड़ा सा आप इसे छोड़ दें। यहाँ तो मैं पहले भी एक बैकअप के ऑप्शन बन, वीडियो बना चुका हूँ कि बैकअप में क्या करना चाहिए या और आपके पास क्या ऑप्शंस हैं। ऊपर आई बटन पर क्लिक कर लेना या फिर मेरी किसी भी प्लेलिस्ट पे जाके, मेरे डैशबोर्ड पे जाके आप देख लेना वीडियोस। लेकिन मैं आपको एक हल्का हल्का जर्नल सा ऊपर ऊपर से बता देता हूँ कि दोस्तों देखो, यहाँ तो ड्रॉप कर सकते हैं आप एक साल, जो मैं उतना ज़्यादा सही नहीं समझता, मैं सिर्फ अपना पर्सनल बता रहा हूँ, आपको जैसे ठीक लगे। दूसरा आपके पास ऑप्शन दोस्तों प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ हैं, बहुत अच्छी प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ हैं जहाँ बहुत अच्छी पढ़ाई होती है, पढ़ाई के ऊपर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है, लेकिन कॉम्प्रोमाइज़ है पैसे के ऊपर, फ़ी के ऊपर, फाइनेंशियल कंडीशंस के ऊपर। हालांकि स्कॉलरशिप्स मिल जाती हैं, थोड़ी बहुत ही आपके CUET स्कोर के ऊपर आपको कंसेशन मिल जाती है, लेकिन तब भी वो कंपैरिजन करूँ कहाँ DU की फ़ी, सेंट्रल यूनिवर्सिटी की फ़ी और कहाँ उनकी फ़ीस, तो ज़मीन आसमान का फ़र्क है। तो अगर तो फाइनेंशियल कंडीशंस आपकी ठीक हैं और आप पे कर सकते हैं तो आप ले सकते हैं वहाँ पे एडमिशन, वहाँ भी आपको सारी पढ़ाई सही मिलेगी। जैसे मैंने एक वीडियो बनाई बनाई रखी है, आप ऊपर जाके देख सकते हैं। नहीं तो फिर एक साल ड्रॉप कर सकते हैं या फिर आप अपनी स्टेट यूनिवर्सिटी में ले सकते हैं। लॉ ही करना, लॉ तो आप कहीं से भी कर सकते हैं, बस ठीक ठाक यूनिवर्सिटी, बहुत ज़्यादा भी ऐसा चूज़ ना करना, थोड़ी ठीक यूनिवर्सिटी चूज़ करना जहाँ पे आपको थोड़ा समझ भी आए लॉ, क्योंकि एट द एंड आपको लॉ समझ के अप्लाई करना। जितनी ज़्यादा अच्छी एप्लीकेशन होगी उतने ही ज़्यादा अच्छे आप लॉयर बनेंगे, चाहे आप किसी भी फील्ड में चले जाएँ, जुडिशरी में चले जाएँ, एडवोकेसी में चले जाएँ, प्रैक्टिस कर लें, लीगल ऑफिसर बन जाएँ, बैंक में चले जाएँ, पी एस यूज़ में चले जाएँ, या फिर आप किसी भी जगह चले जाएँ, आपको एट द एंड अप्लाई ही करना लॉ, मतलब पहले सीखो अप्लाई करो। तो आपको थोड़ा बहुत ऐसी यूनिवर्सिटी ही चूज़ करनी है जहाँ पे आपको लॉ थोड़ा समझाया भी जाए। तो ये कुछ चीज़ें थी दोस्तों जो आपको मुझे लगता है कि पता होनी चाहिए और बहुत इंपॉर्टेंट है related to D U L L B और उसके एडमिशन को लेके। बाकी डॉक्यूमेंट्स फिजिकल वेरिफिकेशन भी जल्द ही आने वाली है दोस्तों। आ, क्या होगा मैं इससे नेक्स्ट ही वीडियो बना दूंगा कि क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए और कैसे कैसे आपको वो सबमिट करने हैं, उसके लिए मैं ज़रूर जल्द ही वीडियो बनाने वाला हूँ। उसके लिए स्टे ट्यून्ड और सब्सक्राइब कर लें टू Garry Amritsaria. और मेरे से जो भी मुझे पता लगेगा, जैसे मैंने आपके आपको पिछली वीडियो में बताया था कि आप वन ईयर डिप्लोमा कर सकते हैं, मैंने वो कहाँ कहीं से पता किया और उसके ऊपर अगर आप और जानना चाहते हो तो मैं एक डिटेल्ड वीडियो बना दूंगा कि आप ड्रॉप्ड ईयर में क्या कर सकते हैं। अगर आप मुझे कमेंट करेंगे तो मैं ज़रूर बना दूंगा। इस वीडियो को लिए यही रखते हैं दोस्तों। अगर कोई चीज़ रह गई हो तो नीचे कमेंट बॉक्स आपके लिए बिल्कुल ओपन है, या फिर मुझे इंस्टाग्राम पर आप फॉलो कर लें कि it's K U N W R underscore zero eight zero eight. Telegram group भी है, जैसे भी आप मुझे कॉन्टैक्ट करना चाहें आप कर सकते हैं। इस वीडियो के लिए यही रखते हैं दोस्तों, नमस्कार।